Pramod Krishnan, एक
ये तो बोल रहे हैं मन ही मन में कि टर्न ना आए मेरा, भगवान करे टर्न ही ना आए।
नहीं ऐसा नहीं है, आचार्य जी भी बोलना चाहते हैं, इसमें कोई दोहराई नहीं। और मेरे साथ यहाँ पर कई एक्सपर्ट्स भी बैठे हैं, वो भी बोलना चाहते हैं, अपनी अपनी बात को रखना चाहते हैं। लेकिन आचार्य जी, taliban के फेर में दिग्विजय सिंह क्यों फंस जाते हैं? सेकुलरिज्म, अगर मैं सेकुलरिज्म का इतिहास को देखूं तो उन्नीस सौ छियासी से शुरू करता हूं, जब शाहबानो पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला स्वर्गीय राजीव गांधी जी ने पलट दिया था। दो हज़ार छह में डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा था कि मुसलमानों का पहला हक है किसी भी आ, संस्थान पर। उसके बाद अगर हम आए तो अब ये दिग्विजय सिंह इस तरह का बयान करें, taliban क्या आरएसएस taliban के समकक्ष है? बताइए आप मुझे। किस सरसंघ चालक को आपने देखा रॉकेट लॉन्चर लेते हुए चलाते हुए?
अमीश amish devgan जी, पहली बात तो ये है कि ये जो आप सेकुलरिज्म की बात कर रहे हैं, तो सेकुलर शब्द से अगर भाजपा को इतनी नफरत है तो संविधान से सेकुलर शब्द हटा दे, क्योंकि इन्होंने बहुत से कानून हटाए हैं, उस शब्द को हटा दे। दूसरी बात, जहाँ तक सवाल है taliban का और दिग्विजय सिंह जी के बयान का, तो मैं एक बात आपसे कहना चाहता हूँ कि taliban पर जो रुख भारत सरकार ने अभी तक रखा है, मुझे तो पता नहीं क्या रखा है, आपको पता होगा, लेकिन अगर taliban एक आतंकवादी संगठन है तो Sambit Patra जी जिम्मेदार प्रवक्ता हैं, राष्ट्रीय पार्टी के प्रवक्ता हैं, सत्ताधारी पार्टी के प्रवक्ता हैं। लेकिन मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि भारत सरकार अभी तक ये स्पष्ट क्यों नहीं कर रही है कि वो taliban के साथ है या नहीं है। जहां तक सवाल है दिग्विजय सिंह जी के बयान का, तो मैं taliban और आरएसएस की तुलना नहीं करना चाहता।
पक्का उन्होंने तो यही करी,
क्यों? मैं मैं नहीं करना चाहता। क्यों?
तो उन्होंने गलत कहा
क्यों? नहीं नहीं, ये दिग्विजय सिंह जी बताएंगे, लेकिन मैं इसलिए नहीं करना चाहता क्योंकि आरएसएस हमारे देश का संगठन है। मैं हिंदुस्तान के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को विदेश के किसी भी ऑर्गेनाइजेशन से तुलना उसकी नहीं करना।
ये सब कुछ।
देखिए amish devgan जी, जो भक्ति है ये भाव का विषय है, श्रद्धा का विषय है, आस्था का विषय है, समर्पण का विषय है और सेवा का विषय है।
जी बिल्कुल बिल्कुल,
Rahul Gandhi का दिल साफ है और हमारे यहाँ तुलसीकृत रामायण में लिखा है, रामचरितमानस में लिखा है, तुलसीदास जी ने लिखा है कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहि कपट छल छिद्र न भावा। जिसका हृदय निर्मल होता है उसकी भक्ति को मैं स्वीकार करता हूं। भारतीय जनता पार्टी और Rahul Gandhi जी में अंतर क्या है? जब Rahul Gandhi जी माता वैष्णो देवी के यहाँ जाते हैं तो जय माता दी नारा लगता चला जाता है, जय जयकार होती है, उस पर ये कुछ नहीं बोलते। लेकिन Rahul Gandhi अगर ये कह रहे हैं कि माता की शक्ति कम हो गई है तो वो शब्दों पे मत जाइए, उनके भाव पर जाइए। ये उनके शब्दों पे उनको पकड़ना चाहते हैं, जबकि सच बात यह है Rahul Gandhi एक ऐसे महापुरुष हैं जिनका हृदय निर्मल है और भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं का हृदय कपट से भरा हुआ है।
ठीक है, महापुरुष है Rahul Gandhi. ठीक है ठीक है, मैं संबित आपको मौका दूंगा, पहले शहजाद, नहीं शहजाद पहले बोल ले।
My God, दस सेकंड तो लेना पड़ेगा आप ये Rahul Gandhi पुरुष नहीं महापुरुष है, आप तो बोलना पड़ेगा ना।
ठीक है, आप चालीस सेकंड बोल लीजिए, फिर शहजाद जी। जी
ये तो हमारी गलती थी, अभी तक हम Rahul Gandhi को पुरुष सोच रहे थे।
आज मालूम पड़ा वो पुरुष ही नहीं महापुरुष हैं। बताइए, निर्मल हृदय, कोमल हृदय, भक्ति से ओतप्रोत, श्रद्धा भाव, सेवा भाव। आज से तो उनको आप ऐसे मत बुलाइए Rahul Gandhi, बाबा Rahul Gandhi बुलाइए। बाबा ऐसे ही हम उनको बाबा बुलाई बुलाते भी थे, बाबा हैं वो, आज मालूम पड़ा। ये, ये हम उनके शब्दों पे ना जाएं, उनके भाव पे जाएं। मतलब हम यहाँ पर बैठ के सुबह से शाम तक Rahul Gandhi पर रिसर्च करते रहे कि उनके हृदय में कितनी भक्ति है, कितनी संपूर्ण संपूर्णता है, कितनी सेवा है, वो थर्मोमीटर रख डाल के देखे। फिर हम बोले नहीं आप बताइए, अगर ये कह देते, इन्होंने कहा कि दुर्गा जी की शक्तियां कम हो गई हैं, अगर ये कह देते अल्लाह की और जीसस की शक्तियां कम हो गई होती तो अभी थर्मोमीटर डाल के देखते दूसरे लोग, कोई थर्मोमीटर डाल के देखता नहीं, ये कम हो जाता थोड़ा सा। तो आप बताइए ये स्थिति या ये सारा खिलवाड़ हिंदुओं के भावनाओं के साथ क्यों होता है? आचार्य जी बहुत तकलीफ में उत्तर दे रहे हैं क्योंकि ये भले इंसान है, ये भक्ति भाव में लीन है, और ये अभी गणपति बप्पा जी से मांग क्या है, भगवान मुझे बख्श दो, डिबेट में तो जा रहा हूं, तुम्हें मैं बचा नहीं पाऊंगा। Rahul Gandhi सौ टन का पत्थर रख के आचार्य जी इसे बोल रहे हैं कि निर्मल हृदय हैं, ये पुरुष नहीं महापुरुष है, ये जानते नहीं है Rahul Gandhi क्या है, इन्हीं के आंखों के सामने डूबेगी।
ठीक ठीक है आचार्य जी।
अरे तो छोड़िए, हम लोग क्या बोल रहे हैं, शरद पवार जी ने बोली क्या बोला है आज कि ये वो पुराने जमींदार की तरफ है, सब कुछ खत्म हो गया है, खाली बड़ी बड़ी खोखली हवेलियां रह गई है, खंडर।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।